ये ना बिल्कुल ही लुक में डिफरेंट है। इसके पीछे से निकला हुआ है बाहर, इसके आगे से निकला हुआ है बाहर। ये इतने डिफरेंट लुक के क्यों होते हैं? तो अगर आप इसको देखोगे दोस्तों तो यहाँ पर जो है बड़ा सा आपको स्पॉइलर जो है देखने के लिए मिल जाता है। एंड दोस्तों इसको अगर आप हाईवे पे पहन के चलाओगे ना तो आपको बहुत ज्यादा जो है विंड नॉइज देखने के लिए मिलेगा। तो भाई बहुत सारी एंड्योरेंस लगती है, आपकी सांस ज्यादा फूलती है। तो मेरे फ्रंट से इतना सारा स्पेस है तो मुझे सफोकेशन होने के चांसेस बहुत कम होते हैं, वरना अगर थोड़ा बहुत भी डिसबैलेंस हुआ तो आप गिर जाते हो। तो भाई ये जो छज्जा होता है इस हेलमेट्स में क्यों होता है मुझे नहीं पता था भाई, क्योंकि हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब, I hope सब बढ़िया होंगे। तो भाई मेरे सामने है दो हेलमेट और आपने देखा होगा कि ये ना बिल्कुल ही लुक में डिफरेंट है। इसके पीछे से निकला हुआ है बाहर, इसके आगे से निकला हुआ है बाहर। तो आज पता है हम बात करने वाले हैं कि भाई ये जो है ना, ये जो ऑफ रोडिंग हेलमेट होते हैं ये इतने डिफरेंट लुक के क्यों होते हैं। क्योंकि अगर आप देखोगे इस Steelbird S B A twenty को, ये नॉर्मल हेलमेट की तरह ही लगता है। इसका स्पॉइलर थोड़ा बड़ा है, ठीक है, लेकिन देखोगे तो यार नॉर्मल हेलमेट लगता है। ऑन the other hand अगर हम इसकी बात करें तो यार ये देखो बिल्कुल ही अलग तरीके से बनाया गया है। तो आज हम बात करेंगे कि भाई ऑफ रोडिंग जो हेलमेट होते हैं ना वो ऐसे क्यों लगते हैं। बाकी हम इस हेलमेट का भी जो है आपको रिव्यू देंगे कि भाई आपको ये रॉयल एनफील्ड का हेलमेट लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, क्योंकि इसको मैंने लिया था जब मैंने अपनी Meteor थ्री फिफ्टी परचेस करी थी ना तब। तो भाई मैं मतलब क्रूजर के साथ एक ऑफ रोडिंग हेलमेट पहनकर चल रहा था। लेकिन आज हम बताने वाले हैं आपको कि ये जो है इसकी लुक ऐसी क्यों होती है और क्यों ये इस हेलमेट से डिफरेंट होता है। तो दोस्तों सबसे पहली बात, ये जो है एक ऑफ रोडिंग हेलमेट है जो कि यूज होता है ऑफ रोड्स पे, जो कि यूज होता है ट्रेल्स पे, जो कि यूज होता है मड वगैरह में, जो भी है ऑफ रोडिंग जो है जहाँ पे एंड्योरेंस लगती है आपकी, वहां पर ये हेलमेट यूज होता है, ठीक है। पहली बात तो दोस्तों हम सजेस्ट करते हैं कि भाई जब भी आप हेलमेट खरीदो I S I mark का ही खरीदो भाई, ताकि थोड़ा बहुत तो आपका सेफ रहे, ठीक है। और उसी के साथ साथ दोस्तों ये जो है हेलमेट है रॉयल एनफील्ड का। अब आप देखोगे ना दोस्तों तो मोस्टली जो होते हैं ऑफ रोडिंग हेलमेट्स वो ऐसे ही होते हैं। इसका जो है ग्लास है, कुछ आपने देखा होगा गॉगल्स के साथ आते हैं, जिसके साथ बस हेलमेट आता है, उसके साथ ये जो है वाइजर नहीं आता है, उसके साथ ग्लास आते हैं। एंड दोस्तों इसको अगर आप हाईवे पे पहन के चलाओगे ना तो आपको बहुत ज्यादा जो है विंड नॉइज देखने के लिए मिलेगा। तो इनका बेसिकली पर्पस क्या होता है, आपने देखा होगा कि अगर आप इसको पहनते हो तो आपको ना बहुत सारा जो आगे से स्पेस मिलता है। तो इनको बनाने का जो मेन पर्पस, पहली बात जो होता है, मेन चीज जो होती है वो है वेंटिलेशन। और दोस्तों ये बहुत ज्यादा टाइट भी नहीं होते हैं, ठीक है, क्योंकि दोस्तों इनको ऐसा बनाने का रीजन ये है कि भाई आपको जो है बिल्कुल ऑक्सीजन जो है, वेंटिलेशन जो है बहुत ही आराम से मिलेगी। क्योंकि दोस्तों ऑफ रोडिंग हेलमेट आप ऑफ रोड पे यूज करते हो और ऑफ रोड में लगती है एंड्योरेंस। जब भी आप एक खराब से रोड पे होते हो आपको हैंडल संभालना पड़ता है, कभी कभार आप झुकते हो, लेटते हो, राइट। तो भाई बहुत सारी एंड्योरेंस लगती है, आपकी सांस ज़्यादा फूलती है। तो अगर ये हेलमेट बिल्कुल ही चिपका रहेगा आपसे, राइट, और इस बहुत ही टाइट होगा तो पता है क्या होगा, तो आपको ऑक्सीजन जो है वो पूरी तरह से नहीं आएगी, वेंटिलेशन अच्छे से नहीं होगा, एयर फ्लो अच्छे से नहीं होगा, तो आपको बहुत ज़्यादा सफोकेशन होती है। तो मेन रीज़न पहली बात तो भाई इसको ऐसे बनाने का यही होता है। मैं एक बार आपको पहन के भी दिखाता हूँ। तो दोस्तों एक बार मैं इसको पहन के भी दिखाता हूँ। तो भाई अगर मैं इसको पहनता हूँ तो देखो, तो अब मैंने इसको पहन लिया है दोस्तों, ठीक है। अब पता है बात क्या है, अगर मैं ऐसे आपको दिखाऊं तो मेरे फ्रंट से इतना सारा स्पेस है और दोस्तों ये यहाँ से तो बिल्कुल फिट है, ठीक है, लेकिन आगे से जो है बहुत सारा मुझे स्पेस दिख जाता है। उसी के साथ साथ एयर फ्लो के लिए ना बहुत ज़्यादा यहाँ पर स्पेस दिख जाता है, तो मुझे सफोकेशन होने के चांसेस बहुत कम होते हैं। क्योंकि दोस्तों अगर मैं हाईवे पे चलाऊँ तो, तो यार मुझे कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि हाईवे पे जो है आप तेज चलाते हो, विंड ब्लास्ट बहुत ज़्यादा होता है। लेकिन इनके साथ क्या होता है, ये ट्रेल्स पे यूज़ होते हैं। इसलिए दोस्तों मेन रीज़न यही है कि भाई इनके साथ जितना आपको स्पेस प्रोवाइड किया जाए उतना होना चाहिए, ताकि आपको ऑक्सीजन जो है आराम से आए, आपको सफोकेशन ना हो। तो मेन रीजन पहली बात तो ये है इनकी ऐसी बनावट का कि आगे से इतने बाहर निकले होते हैं। तो दोस्तों I hope आपको समझ में आया कि आगे से इतने बाहर क्यों निकले हुए हैं as compare to these helmets, ठीक है। तो main reason off roading helmet का यही होता है कि भाई आपको ना जो प्रॉपर वेंटिलेशन मिले, प्रॉपर जो ऑक्सीजन आए, क्योंकि एंड्योरेंस बहुत लगती है ऑफ रोड पे, ठीक है, मड में हो तो बहुत सारी चीज़ें होती है, ठीक है। उसी के साथ साथ अगर आप देखोगे तो इसमें ना आपको बहुत सारा स्पेस दिख जाता है आगे, बहुत ज़्यादा ना विजन जो है बहुत अच्छा होता है, आगे से ये पूरा खुला होता है। क्योंकि भाई जब आप ऑफ रोड होते हैं आपको पता है रोड टेरेंस कितने ख़राब होते हैं, ठीक है, कभी पत्थर आ जाता है, कभी वो आ जाता है, तो आपको चारों तरफ देखना पड़ता है अच्छे से। तो ऑफ रोड टेरेंस में आपको एक एक चीज़ देख के भाई अपनी बाइक निकालनी होती है, वरना अगर थोड़ा बहुत भी डिसबैलेंस हुआ तो आप गिर जाते हो। इसलिए दोस्तों आपको जो है विजन ज़्यादा मिले, आपको प्रॉपर व्यू दिखे, इसलिए जो आगे से स्पेस होता है वो भी बहुत ज़्यादा होता है। अगर आप देखोगे भी तो ये बिल्कुल यहाँ तक जो है पूरा कटा हुआ है, which means कि यहाँ से भी आप देख सकते हो, पूरा अच्छे से आप देख सकते हो। तो ये चीज़ जो है ना ये होती है। और अगेन दोस्तों जैसे कि एक ऑफ रोड हेलमेट है तो भाई वेंटिलेशन पूरा है, आप ही देख सकते हो पूरा फ्रंट में इतना बड़ा वेंट है ताकि आपको ऑक्सीजन मिले। यहाँ अगर आप फ्रंट में भी देखोगे तो यहाँ पर भी आपको वेंट दिख जाता है, और पीछे से देखोगे तो पूरा जो है यहाँ पर भी आपको वेंटिलेशन का सिस्टम देखने के लिए मिल जाता है, ताकि एयर जो है अच्छे से फ्लो हो। तो ये चीज़ जो है बहुत अच्छी है, ताकि दोस्तों सिंपल सी बात है आपको सफोकेशन ना हो। और दोस्तों उसी के साथ साथ ये जो हेलमेट्स होते हैं ना ये काफ़ी लाइट होते हैं, क्योंकि आप देख सकते हो इतना बड़ा हेलमेट है और ये काफ़ी लाइट है, अप्रॉक्स फिफ्टीन हंड्रेड ग्राम्स का होगा, ठीक है। तो ये काफ़ी लाइट है, जबकि ये जो हेलमेट है ये सिक्सटीन हंड्रेड ग्राम का है। मतलब अगर मैं इसकी बात करूँ तो ये जो है सिक्सटीन हंड्रेड ग्राम्स का है। ये पीछे से इतना बड़ा स्पॉइलर होता क्यों है इसके बारे में कभी बात करेंगे, लेकिन फिलहाल अभी हम बात कर रहे हैं ऑफ रोड हेलमेट्स के बारे में। तो हमने बात करी आगे से इतना बाहर क्यों होता है, for the ventilation of course, ये जो वेंट्स वगैरह हैं of course for the good oxygen, इतनी ज़्यादा आपको व्यू देखने के लिए मिल जाता है, वो भी ऑफकोर्स सी बात है ऑफ रोड में आपकी हेल्प करे। अब बात करते हैं दोस्तों इस शेड की, ठीक है, शेड कह लो इसको, पीक कह लो, जो भी कह लो आप, ठीक है। तो भाई ये जो छज्जा होता है इस हेलमेट्स में क्यों होता है मुझे नहीं पता था भाई, क्योंकि तो इसका मेन रीजन तो यही है दोस्तों, जब आप ट्रेल्स में चला रहे हो, जब आप ऑफ रोड कर रहे हो, पहली बात डायरेक्ट जो है आपका सन से एक्सपोजर ना हो, क्योंकि ऑफ रोड में आप ऑलरेडी बहुत ज़्यादा टायर्ड हो जाते हो, क्योंकि बहुत ज़्यादा एंड्योरेंस लगती है, बहुत ज़्यादा पावर लगती है, ठीक है। तो सन से जो है आपको प्रोटेक्शन मिले, इसलिए इसको पीक को दिया जाता है, ठीक है। मेन रीजन ये है इस पीक का। उसी के साथ साथ दोस्तों जब आप ऑफ रोड में चलाते हो, मड वगैरह होता है, आपके सामने कोई चल रहा है तो आगे से अगर मड वगैरह उड़ के आ रहा है, पत्थर वत्थर आ रहे हैं, कीचड़ वगैरह आ रही है, तो उसको बचाने के लिए आप थोड़ा सा जो है टिल्ट होते हो, ठीक है। आपने खुद भी देखा होगा, आप नॉर्मल जब भी होता है सामने से कुछ आता है तो आप थोड़ा सा नीचे कर लेते हो फेस, तो उसको उस केस में अगर आप जब ऐसे करते हो ना तो आपके जो ये वाइजर है ये गंदा नहीं होता, आपको विजन अच्छा मिलता है। इस वजह से इस शेड का जो काम है वो होता है। उसी के साथ साथ दोस्तों जब आप ऑफ रोड कर रहे हो, कभी कभार क्या होता है कि जो ट्रीज की ब्रांचेस होती है दोस्तों, जो आ, क्या कहते हैं उनको, झाड़ियाँ वगैरह होती है, वो आपको डायरेक्टली हिट ना करे, उसके लिए भी ये जो है होता है कि भाई आप हल्का सा टिल्ट करके आप जा सकते हो। और इसकी बनावट भी देखोगे ना तो ये पीछे से ऐसे करके जा रहा है, ठीक है, ताकि अगर आप हल्का सा टिल्ट कर लो तो इसमें जो भी है इम्पैक्ट जो है थोड़ा बहुत इसमें आए, आपके मड से प्रोटेक्शन हो, डस्ट वगैरह से प्रोटेक्शन हो, इसीलिए जो है इसको बनाया जाता है और ये बहुत ज़रूरी है। तो ये ऑफ रोड वगैरह के लिए काफ़ी ज़रूरी है। बट दोस्तों अगर आप इसको हाईवे वगैरह पे चलाते हो तो आपको काफ़ी सारा जो है ना विंड नॉइज़ देखने के लिए मिलेगा, वो भी इस वजह से क्योंकि जो भी है एयर यहाँ पर हिट होती है सीधा। ऑफकोर्स ये बात है, यहाँ पे सिस्टम है वेंटिलेशन का, बट दोस्तों जब एयर फ्लो होती है ना हाई स्पीड पे तो ये बहुत ज़्यादा मतलब आप कह सकते हो एक आपको नॉइज सुनाई देती है। तो दोस्तों हाईवे राइड्स वगैरह के लिए ऑप्टिमम नहीं है, बट इतने बेकार भी नहीं है, ऑफकोर्स सी बात है। अगर आपको चलाना है तो चला सकते हो, मैंने भी बहुत चलाया है, लेकिन अब जब नॉलेज हो गई है तो भाई अब मैं यही करता हूँ कि भाई ऑफ रोडिंग का हेलमेट ऑफ रोडिंग पे यूज़ करता हूँ, ठीक है, या फिर आ, मुझे कहीं भीड़ भाड़ में जाना होता है, धूप में जाना होता है, तो मैं इसको लेके जाता हूँ दिल्ली में, विद इन दिल्ली, ठीक है। वरना भाई अगर हाईवेज वगैरह पे है तो मेरे लिए दूसरा हेलमेट है, उसका भी रिव्यू करेंगे कि आपको कौन सा सिटी में पहनना चाहिए, कौन सा ऑफ रोडिंग में पहनना चाहिए और कौन सा हाईवे पे पहन सकते हो। एंड ज़रूरी नहीं आपके पास हर चीज़ के लिए एक अलग हेलमेट हो, आप अपनी प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग, क्योंकि यार दोस्तों किसी को ट्रैवल ज़्यादा करना होता है, किसी को ऑफिस ज़्यादा आना होता है और किसी को एडवेंचर करने में ज़्यादा मजा आता है, तो उसके अकॉर्डिंग वो पर्सन अपने लिए हेलमेट चुन सकता है। तो अगर आप इसको देखोगे दोस्तों तो यहाँ पर जो है बड़ा सा आपको स्पॉइलर जो है देखने के लिए मिल जाता है। ये इसलिए होता है कि अगर आप हाई स्पीड वगैरह पे चल रहे हो तो जो है एरोडायनेमिक को ध्यान में रखकर एयर जो है अच्छे से पास हो पूरा बढ़िया से, ठीक है। तो ये उस पर्पस से बनाया जाता है और ये जो है काफ़ी टाइट से होते हैं। वेल, इसकी बात नहीं कर रहा मैं, ये मतलब ये तो लुक के लिए अच्छा है, ठीक है, बट इसमें अगर आप देखोगे तो स्पॉइलर वगैरह नहीं होते क्योंकि इनको हाई स्पीड के लिए नहीं बनाया जाता है, इनको बनाया जाता है ऑफ रोडिंग के लिए। तो दोस्तों I hope ये वीडियो जो है इन्फॉर्मेटिव रहा, क्योंकि यार मेरे को भी नहीं पता था कि भाई ये ऐसे क्यों लगते हैं। जब मुझे नॉलेज हुई तो मुझे फील हुआ कि भाई आपके साथ शेयर करना चाहिए। एंड I hope जो है ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहा हो। अगर ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव रहा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा एंड हम आपसे मिलते हैं किसी और वीडियो में। Till then take care, bye bye and see you.